नमस्कार, आप देख रहे हैं द panchayat. मैं हूं आपके साथ कंचन। आपको बता दें कि आज हम बात कर रहे हैं बिहार में जो एनडीए पार्टी है उनके बीच में जो मिसाइल बॉम्ब है। अब आप सोच रहे होंगे कि हम किसके बारे में बोल रहे हैं, तो हम आपको बता दें कि एनडीए के पार्टी में ही जो जेडीयू और बीजेपी है उनका मानना है कि जो जीतन राम मांझी है ऐसे बयानों को दे देते हैं जो बिहार की राजनीति में आग लगा देती है। और एक बार फिर से जीतन राम मांझी ने एक ऐसा ही बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि nitish kumar जी को सत्रह साल मिले हैं बिहार में विकास करने को, गया में विकास करने को, और मुझे बस सात महीने। तो अब यदि मुझे टाइम मिले, मुझे समय दिया जाए, मेरा कार्यकाल यदि ज़्यादा रहे मुख्यमंत्री पद पे, तो मैं विकास करके दिखाऊंगा। जिसके बाद कहीं ना कहीं बीजेपी, बीजेपी वाले भड़क चुके हैं। आपको बता दें कि हरिभूषण ठाकुर बचौल भी आए दिन अपने बयानों के कारण ही चर्चित रहते हैं और उन्होंने एक बार फिर से जीतन राम मांझी को जवाब दे दिया है। उन्होंने कहा है कि जीतन राम मांझी जो सपना देख रहे हैं मुख्यमंत्री बनने का, वो अब दो हज़ार पच्चीस के पहले तक पूरा नहीं हो सकता है। हरिभूषण ठाकुर बचौल ने साफ लफ्जों में कह दिया है कि अब मुख्यमंत्री पद के लिए अभी कोई वैकेंसी नहीं है। तो अब देखना होगा कि जो जीतन राम मांझी है वो जवाब देने में तो एक्सपर्ट है। ये तो आप आए दिन देखते हैं कि कोई भी मुद्दा हो जीतन राम मांझी मुखर होके जवाब देते हैं। तो अब देखना होगा कि जीतन राम मांझी हरिभूषण ठाकुर बचौल को सोशल मीडिया के जरिए जवाब देते हैं या फिर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर, लेकिन जवाब तो जरूर देंगे। लेकिन एक बड़ी बात और है कि एनडीए के पार्टी, एनडीए में ही जो चार पार्टी हैं उसमें जेडीयू और बीजेपी दो सहयोगी दल एक दूसरे से हर मुद्दे पर भिड़ंत करते हैं। और एक बार फिर से जो नया और बड़ा मुद्दा बीच में बन चुका है वो है जीतन राम मांझी ने जो आज ही गया में मुखर होके इन बातों को दोहराया है कि यदि मुझे मुख्यमंत्री पद मिलता और फिर से यदि मिले तो मैं जरूर विकास करके दिखाऊंगा। तो अब देखने वाली बात होगी कि क्या मुख्यमंत्री nitish kumar इस पे कुछ बयान देते हैं, जीतन राम मांझी को कुछ कहते हैं, या फिर जीतन राम मांझी हरिभूषण ठाकुर बचौल को जवाब देते हैं। बहरहाल खबरों में इतना ही, देखते रहे द panchayat. धन्यवाद।